बॉलेवुट की ब्यूटी क्वीन आलिया भट इन दिनों अपनी फिल्म गंगुवाई काथिया वारी के लिए मिले बेस्ट एक्टरस के नैशनल लवाट की सक्सेस को भरपूर इंजॉय कर रही है और इस खास मौकी पर उनके हस्बंड रनबीर कपूर भी उनके साथ नजराए थे वैसे कुछ दिनों पहले आलिया भट का एक वीडियो भी तेजी से सोचल मीडिया पर वारल हो गया था और इस वीडियो में आलिया ने खुलासा किया था कि उनके husband को उनका लिप्सिग लगाना जरा भी पसंद नहीं है और इस बात पर खुब बवाल भी कटा था लोगों ने रन्बीर कपूर को toxic husband करार दे दिया था अब रनबीर कपूर ने अपनी इस comment और उने ले कर किये गए comments पर चुप्पी तोड़ी है अब actress के इस बयान पर रनबीर कपूर ने reaction दिया है जो की तेजी से social media पर अब बारल हो रहा है हाल ही में रनबीर कपूर ने toxic masculinity के बारे में बात की है और उन्होंने कहा कि वो इसके खिलाफ लड़ रहे हैं लोगों के साथ हैं और वो इस विशे पर बात करने वाले लोगों को समझ दे दी हैं उन्होंने साथ साथ कहा कि वो एक actor हैं और वो एक public life को lead कर रही हैं तो ऐसे में उनकी identity का लोग प्रयोग करेंगे ही और इसमें कोई दिकत होनी भी नहीं चाहिए साथ ही उन्होंने कहा कि वो social media पर नहीं है ऐसे में वो काफी negativity से बच भी जाती हैं कभी कभी एक actor के रूप में आपके बारे में बहुत सारी बाते लिखे जाती हैं बहुत सारी राय बनाए भी जाती है जो जरूरी नहीं है कि सच हो लेकिन इन्हें एक चुटकी नमक के तौर पर लेना ही ठीक है मीडिया द्वारा कई ऐसी बाते लिखी और कही जाती हैं जिन पर मेरा कोई जोर नहीं है और फिल्मों में acting करते हुए इनको रोग भी नहीं सकता इसका स्वामित्व जनता के पास है, इसका स्वामित्व उन लोगों के पास है जो मेरे काम को पसंद करते हैं या मेरे काम को ना पसंद करते हैं और उन्हें मेरे बारे में कुछ भी कहने की परमिशन है और खास बात तो यह है कि जब तक वो मेरे काम को मौका देते हैं जैसे आप जानते हैं जब तक मैं उन्हें एक अभिनेता के रूप में उनके सामने रहूँगा तो ये सब होता ही रहेगा और मेरा हमेशा से ही ध्यान अपनी एक्टिंग पर ही रहा है तो फिलहाल रनबीर कपूर ने आलिया भर्ट के शेर किये गए वीडियो पर अपनी राय रख दी है इस बारे में आप लोगों की क्या राय है आप भी हमें जल्दी से कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताएं और एंटर्टेंडमेंट से जूरी तमाब खबरों को देखने के लिए से जरूर सब्सक्राइब करें NBT Entertainment तिल देन दिस इस मी प्रेणा कौशिक साइनिंग आउं